क्या SBI पर होगी Supreme Court की अवमानना की कार्रवाई? इलेक्टोरल बॉन्ड का डिटेल न देकर क्या घिर गई SBI? SBI को मिलेगी मोहलत या होगा एक्शन? क्या SBI किसी को बचाने की कोशिश में है? क्या SBI किसी को बचाने के चक्कर में अब खुद ही फंसती नजर आ रही है? क्या SBI BJP को कवर करने की कोशिश में है, जो कि अब खुद की गले की फांस बनती नजर आ रही है? ये तमाम सवाल है जो कि Supreme Court में पड़ी एक याचिका डालने के बाद उठने लगे। याचिका है चुनावी चंदे की डिटेल यानी इलेक्टोरल बॉन्ड की डिटेल। SBI पर इसी मामले में Supreme Court की अवमानना की कार्रवाई हो सकती है, क्योंकि ADR की एक याचिका SBI का सारा खेल बिगाड़ती नजर आ रही है। इस पर Supreme Court में क्या होगा ये 11 मार्च को पता चलेगा, क्योंकि इस याचिका पर Supreme Court में 11 मार्च को सुनवाई होने वाली है। चलिए सिलसिलेवार तरीके से जानते हैं क्या है ये पूरा मामला। गौरतलब है कि Supreme Court ने अपने फैसले में इलेक्टोरल बॉन्ड्स को असंवैधानिक करार दिया था। उसी फैसले में Supreme Court के CJI चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली 5 जजों की बेंच ने SBI को आदेश दिया था कि 6 मार्च तक SBI electoral bonds से जुड़ी सारी जानकारियां पेश करे। तय डेडलाइन के पहले ही Supreme Court में SBI पहुंची और एक याचिका लगाई कि Supreme Court तय डेडलाइन को आगे बढ़ा दे और नई डेडलाइन 30 जून 2024 तक कर दे। SBI ने दलील दी कि वो इतने कम वक्त में 22,217 इलेक्टोरल बॉन्ड्स की जानकारी कलेक्ट कर पाने में असमर्थ है। इधर SBI की याचिका डली, उधर ADR यानी एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स ने Supreme Court में एक अवमानना याचिका दायर कर दी। ADR की तरफ से Prashan Bhushan वकील हैं। ADR की तरफ से Supreme Court में Prashan Bhushan ने दलील दी कि ये सीधे तौर पर कोर्ट की अवमानना का मामला है। ऐसे में Supreme Court ने SBI की याचिका पर जो 11 मार्च को सुनवाई की तारीख दी है, उसी सुनवाई में उनकी याचिका को भी अटैच किया जाए और दोनों याचिकाओं को साथ साथ सुना जाए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक CJI चंद्रचूड़ की बेंच ने ADR की ये याचिका स्वीकार कर ली है और अब SBI की याचिका के साथ ही SBI पर कोर्ट की अवमानना वाली याचिका पर भी 11 मार्च को ही सुनवाई की जाएगी। ऐसे में अब सबकी नज़र 11 मार्च पर टिक गई है कि क्या SBI को याचिका के हिसाब से डेडलाइन बढ़ाने की मोहलत मिलती है या फिर ADR की याचिका पर सुनवाई के दौरान उस पर कोर्ट की अवमानना वाली कार्रवाई के बारे में फैसला आता है। हालांकि कई मीडिया रिपोर्ट्स में सामने आया है कि सीनियर लॉयर Prashan Bhushan ने यह दावा भी किया है कि SBI इस मामले में पूरी तरह से फंस चुकी है। उनका दावा तो यहाँ तक है कि इलेक्टोरल बॉन्ड्स के जरिए सबसे ज़्यादा चंदा BJP को मिली है।
BJP को मिला है और SBI BJP को बचाने की पूरी कोशिश कर रही है। बहरहाल Prashan Bhushan के दावों में कितना दम है, ये तो इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़ी SBI और ADR की याचिका पर सुनवाई और सीजेआई के बेंच के फैसले पर पूरी तरह से टिकी हुई है, जिसके लिए थोड़ा इंतजार करना होगा। इस खबर में बस इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।